Hello friends, मैं हूं Meena. Welcome to yummytreatswithmeena. आज हम बना रहे हैं पोहे की namkeen. जी हाँ, roasted namkeen हम बनाएंगे और ये बहुत ही अच्छा बनता है। इसको हम फ्राई करके नहीं बनाएंगे, सिर्फ रोस्टेड बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से कढ़ाई को गर्म कर लिया था और इसके अंदर एक लगभग ढाई कप जो है वो मैंने पोहा डाला है। आप थोड़ा सा बड़े छिलके वाला लें, हमें इसको सिर्फ रोस्ट करना है। आप इसको चलाते रहें, मीडियम आंच पे ही बनाएं और पाँच छः मिनट में ये काफ़ी अच्छा क्रंची सा हो जाएगा और हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये क्रंची हो जाना चाहिए। आप चाहें तो एक चम्मच तेल डालकर भी इसको भून सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब देखिए और चीज़ों को भूनने के लिए यहाँ पर हम एक चम्मच, सिर्फ एक चम्मच तेल से हम ये पूरी namkeen बनाने वाले हैं, जिसको आप दस पंद्रह दिन तक खा सकते हैं। और यहाँ पर मैंने मूँगफली ली है, एक कप मूँगफली, और इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। आप चाहें तो इसको ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, पर अगर आप इसको तेल में भूनेंगे तो उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको मैं इसके अंदर मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और उसके साथ इसको भून रही हूँ ताकि इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमें इसको भून लेना है मीडियम आंच पे। और इसके साथ साथ मैं इसके अंदर थोड़े से काजू और जो कटे हुए बादाम है वो डाल रही हूँ। और इसके साथ साथ हमारे काजू और बादाम भी भुन जाएंगे, क्योंकि मूंगफली को ज़्यादा टाइम लगता है भूनने के लिए, इसलिए मैंने उसको पहले डाल दिया था और काजू बादाम को बाद में। जैसे ही थोड़े से क्रिस्पी हो जाएंगे तो हम इसके अंदर करी लीव्स डालेंगे। और इसके साथ साथ मैं यहाँ पर हरी मिर्च डाल रही हूँ, आप काट के भी डाल सकते हैं। और इसके साथ साथ थोड़ा सा मैं यहाँ पर सूखा हुआ नारियल डाल रही हूँ और इसको हमें अच्छी तरह से भूनना है जब तक हमारे करी लीव्स जो हैं वो अच्छी तरह से क्रंची नहीं हो जाते हैं। तो आप स्लो या मीडियम आंच पे ही करें, नहीं तो ये जल जाएगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा क्रिस्पी हो गया है। इसके अंदर हम, हम हल्दी डालेंगे और इसके साथ साथ मैं यहाँ पर मिंट पाउडर डाल रही हूँ। किंग्स का मिंट पाउडर है, बहुत ही अच्छा है। और इसके साथ साथ हम थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। आप चाहें तो अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और इसके साथ साथ जीरा भी डाल सकते हैं इस वक्त, ताकि वो अच्छी तरह से भुन जाए। तो हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम हमारा पोहा जो हमने भुना था वो डाल देंगे। अब आप बहुत ही हल्के हाथ से इसको मिक्स करें। हमें इसको तब तक मिक्स करना है जब तक ये हमारा हल्दी का कलर जो है वो सारी तरफ अच्छी तरह से नहीं आ जाता है। तो ये देखिए हमारी namkeen जो है बनके तैयार हो गई है और आप इसको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसे शेयर और हमारी रेसिपीज़ को सेव भी ज़रूर करें। अगली बार हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.